बैकुंट पूर में लगतार गोववंश के सड़क पर रहने के कारण हो रही दुरगटना के विरोध में कॉंग्रेस द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया इसी दोरान जिला द्यक्ष प्रदीप गुपता समेट कई कॉंग्रेस पताधिकारी द्वारा लवारिस गुम रहे गोववंश को ले जाकर वनपत पंचायत का रियाले में डालने की कोशिस की गई लेकिन पूलिस की मुस्तेदी के कारण वो सफल नहीं हो पा सके बता दे कि कॉरिया जिले समेट पूरे राजे में लवारिस गुम रहे गोववंश सडक दुरगटना का सबसे बड़ा कारण बनते जा रहे हैं इसको लेकर कॉंग्रेस जिला द्यक्ष प्रदीप गुपता ने कहा कि कॉंग्रेस के शासन काल में बने गौठान को भाजपा के शासन काल में खत्म कर दिया गया है इसके लिए ये लवारिश गौववंश सडक पर भटक रहे हैं इसका आगे उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस के शासनकाल में गौठान में पर्याप्त चारा की विवस्ता की जाती थी उस वक्त ये हाल नहीं था पर गूम रहे हैं और एक्सिदेंट में बड़ी बड़े हाइवार गाडियों पर दब कर मर रहे हैं इसे तो हम साशन और प्रसाशन का ध्यान अक्रिश्ट कराना चाहते हैं कि गवंस को शुरचित किया जाए हार्दी जनता बाटी जो कि गवं के नाम पर वोट मांगती है और गाय के नाम पर ही राजनीती करती है तो उनी के राजे में गव की शुरच्छना हो यह बहुत ही विचायनी प्रस्ण है हम चाहते हैं कि अतिस्वी ग्रशाशन जो है गवंसों की रक्षा के लिए कोई ना कोई साधन हम करे बुलब कराए नहीं तो हम आगे चलके पूरा इस प्रदेश कांग्रेस करेंटी से दिर्देश मिलेगा हम आगे कारवाई करांगी गव सत्यागरा की जरूरत आज इसलिए पड़ी है क्योंकि चाहे वो ग्रामीन एरिया हो चाहे शहरी एरिया हो सारी गाए शाम रात से रोड पे रहती हैं अब तो दिन में भी रहने लगी र लोड पर इस कारण से बहुत आक्सिदेंस हो रहे हैं किसी के नजर में नहीं पड़ती हैं यह गाए सरकार को अपनी जिम्मेदारी निभाते हुए रोड आक्सिदेंस जहां कम करने चाहिए उसके साथ साथ गव माता की सुरक्षा के लिए भी कोई न कोई कदम उठाए या तो हर डिस्ट्रिक्ट में हो या स्टेट में कोई एक ऐसी जगे चिंधांकित करे जहां पर रोड से सारी गायों को ले जाकर रखा जा सके कि इस तरह से तो गाय भी परेशान हो रही हैं और इनसान भी परेशान हो रहे हैं